हेलो स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में हम लोग एंटोनिम्स को डिस्कस करेंगे, जो कि सभी तरह के कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है, चाहे एसएससी हो या आ, किसी भी तरह का रेलवे एग्जामिनेशन हो। तो सबसे पहले हम लोग का वर्ड है एंटोनिम। एंटोनिम मतलब होता है ऑपोजिट्स। एंटोनिम का मीनिंग होता है ऑपोजिट, मतलब किसी भी वर्ड का ऑपोजिट फॉर्म। सबसे पहला है हम लोग का एवेट। तो एवेट का क्या ऑपोजिट फॉर्म होता है? एग्रीवेट। एग्रीवेट मीन्स छेड़ना, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड है हम लोग का एडेयर। एडेयर मतलब उसका जो ऑपोजिट फॉर्म है एडेयर का, वो होता है कॉन्डेम्ड या डिसजॉइंट। कॉन्डेम्ड या डिसजॉइंट। तो कॉन्डेम्ड का मीनिंग हो गया हम लोग का निंदा करना, और डिसजॉइंट का मीनिंग हो गया जुदा करना, ठीक है। अब हम लोग का थर्ड वर्ड है उसी तरह एबोलिश। एबोलिश का होगा ऑपोजिट वर्ड सेटअप और स्टैब्लिश। तो सेटअप का मीनिंग होता है व्यवस्था, व्यवस्थित करना, और एस्टैब्लिश का मीनिंग हो गया हम लोग का स्थापित करना, ठीक है। अब है नेक्स्ट वर्ड एक्यूमेन। एक्यूमेन का ऑपोजिट वर्ड होता है स्टुपिडिटी, और एक तो मीनिंग है इसका इग्नोरेंस। तो स्टुपिडिटी मतलब हम लोग को पता ही है मूर्खता, और इग्नोरेंस मतलब होता है अज्ञान। Next word is abash. Abash का ऑपोजिट वर्ड होता है अपहोल्ड, और एक तो मीनिंग है डिसकम्पोज, ठीक है। तो अपहोल्ड मतलब क्या हो गया? कायम रखना, और डिसकम्पोज मतलब हो गया परेशान कर देना, ठीक है, याद रहेगा। एब्सोल्व, एब्सोल्व का हो गया हम लोगों को कॉम्पेल, या और एक मीनिंग है एक्यूज। तो कॉम्पेल मतलब हो गया तुम्हारा मजबूर, और एक्यूज मतलब हो गया हम लोग का आरोप, ठीक है, ये हम लिख देते हैं। Next word is abjure. Abjure का मीनिंग हो गया, मतलब सॉरी, एब्जोर का ऑपोजिट वर्ड हो गया हम लोग का अप्रूव, और एक तो है सैंक्शन, ठीक है। तो अप्रूव मतलब पता ही है हम लोग को, अप्रूव मतलब हम लोग जानते ही है मजबूर, और सैंक्शन मतलब हो गया हम लोग का प्रतिबंध, ठीक है। Next is abject. Abject, abject का क्या होता है?
कमेंडेबल और प्रेजवर्थी। ये सब जो है कुछ कुछ इंपॉर्टेंट एंटोनिम्स हैं जो कि अगर पढ़ोगे तो आ, सभी एग्जाम में काफ़ी हद तक फंस जाते हैं, ठीक है। तो अब नेक्स्ट है हम लोग का कॉन्डेबल या प्रेजवर्थी। तो कॉन्डेबल मतलब सराहनीय होता है, ठीक है, सराहनीय। और प्रेजवर्थी मतलब भी सेम मीनिंग है, सराहनीय, इसलिए इन दोनों में ही लिखा हुआ है, ठीक है। अगला वर्ड है हम लोग का अबाउंड। अबाउंड मीन्स डिफिशियंट और एक तो है डेस्टिट्यूट, हो गया। तो डिफिशियंट मतलब तो हम लोग को पता ही है कम, ठीक है, कुछ भी चीज़ में कमी जिसको कहते हैं डिफिशियंट। और डेस्टिट्यूट मतलब हो गया निराश्रित या बेसहारा, ठीक है, निराश्रित मतलब जिसका कोई आशा नहीं है, या फिर बेसहारा भी बोल सकते हैं हम लोग। नेक्स्ट is abortive. Abortive का मीनिंग होता है प्रोडक्टिव, ठीक है। और प्रोडक्टिव मतलब क्या होगा, वही हम लोग को पता ही है ना, उत्पादक, कुछ भी चीज उत्पाद करना या क्रिएट करना जो होता है। एक्रीमनी, एक्रीमनी का मीनिंग हो गया कॉर्टेसी और एक है बेनीवोलेंस, ठीक है। तो कॉर्टेसी का मीनिंग होता है कि सौजन्य से, यानी कि शिष्टाचार या जो कोई भी शिष्ट टाइप का, ठीक है, कॉर्टेसी। और बेनीवोलेंस मतलब हो गया भलाई, ठीक है। तो जो कोई भी शिष्ट व्यक्ति रहेगा वही तो भलाई की सोचता है ना, इसलिए दोनों को सिमिलर वर्ड्स है। और एक्रीमोनी का ये दोनों ऑपोजिट वर्ड है। अब आ गया हम लोग का एकॉर्ड। एकॉर्ड का ऑपोजिट क्या होगा, डिस्कॉर्ड, ठीक है। और डिस्कॉर्ड को अगर हम देखने जाए तो क्या हो जाएगा, अम, कलह या जिसको फूट बोलते हैं, यानी कि बीच में दरार डाल देना, ठीक है, फूट यानी कि। अब नेक्स्ट is adjunct. Adjunct मतलब क्या होता है, सॉरी एडजंट का ऑपोजिट मीनिंग क्या होता है, सेपरेटेड, और एक तो है सब्सट्रैक्टेड। तो सेपरेटेड मतलब हम लोग को पता ही है अलग करना, और सब्सट्रैक्टेड मतलब भी पता है घटाना, है ना, एडिशन जो सब्सट्रैक्शन घटा देना। अब है एडवर्सिटी। एडवर्सिटी का ऑपोजिट वर्ड क्या है, प्रॉस्पेरिटी, और एक है फॉर्च्यून। तो प्रॉस्पेरिटी मतलब होता है समृद्धि, समृद्धि मतलब आ, मतलब सभी जगह से परिपूर्ण, धन दौलत कुछ भी चीज़ें, वो हो गया प्रॉस्पेरिटी। और फॉर्च्यून मतलब होता है भाग्य। तो जिसका भी अगर मान लो फॉर्च्यून अच्छा होता है, बढ़िया होता है, उन्हीं लोगों का ना प्रॉस्पेरिटी बहुत ज़्यादा रहता है, समृद्धि। तो ऐसे हम लोग इसको याद कर सकते हैं। Next is adherent. Adherent का ऑपोजिट वर्ड होगा राइवल या हो जाएगा एडवर्सरी।
तो राइवल मतलब होता है प्रतिद्वंदी। प्रतिद्वंदी मतलब हम लोग बोल सकते हैं हम लोग का कॉम्पिटिटर टाइप का, या जो एनिमी होते हैं वो हो गया, राइवल हो गया। और एडवर्सरी मतलब भी बैरी या फिर जो हम लोग का दोष नहीं यानी कि शत्रु, ठीक है, ये हो गया। नेक्स्ट is adamant. Adamant मतलब हो गया, उसका ऑपोजिट वर्ड हो गया हम लोग का फ्लेक्सिबल या सॉफ्ट, ठीक है। फ्लेक्सिबल मतलब जो लचीला है, ठीक है, और सॉफ्ट मतलब तो हम लोग को पता ही है, नरम। नेक्स्ट is admonish. Admonish का ऑपोजिट वर्ड हो जाएगा अप्रूव, और एक है अपलॉड। ओके, तो अप्रूव मतलब क्या होता है कि मंजूरी दे देना, ठीक है, बोलता है कहीं कहीं Sentence में इस्तेमाल किया जाता है कि अप्रूव हो गया ये, तो क्या मतलब होता है, मंजूर, मंजूरी देना, ठीक है। और अपलॉड मतलब हो गया हम लोग का सराहना। और नीचे से कुछ वर्ड है एल ए। एल ए का ऑपोजिट वर्ड अगर हम देखने जाए तो हो जाएगा एग्रेवेट और एक्साइट। तो एग्रेवेट हम लोग तो वो में कर चुके हैं, जिसका मीनिंग होता है छेड़ना, और एक्साइट मतलब होता है उत्तेजित उत्तेजित करना, ठीक है। तो यहाँ पे जो मीनिंग है छेड़ना, और एक तो हो सकता है भड़काना, भड़काना, उत्तेजित करवा देना, ठीक है। तो ये दोनों मीनिंग करीब करीब सेम ही है। अब नेक्स्ट is alien. Alien का अगर हम ऑपोजिट वर्ड लेने जाए तो क्या हो जाएगा, नेटिव या रेसिडेंट। तो नेटिव मतलब हम लोग जानते हैं देशी, और रेसिडेंट मतलब होता है निवासी, और एलियन मतलब भी परदेसी होता है, परदेसी, ठीक है, यानी कि जो इस देश का रहने वाला नहीं है, तो उसका ऑपोजिट वर्ड क्या होगा, नेटिव, यानी कि देशी, इसी देश का है, रेसिडेंट यानी कि निवासी। नेक्स्ट वर्ड is ascend. इसका ऑपोजिट के वर्ड क्या होगा, डिसेंड, और एक है, सॉरी यहाँ पे मिस्टेक है, डिक्लाइन, ठीक है। तो डिसेंड मतलब होता है उतरना, यानी कि नीचे से लेकर नीचे की तरफ उतरना, और डिक्लाइन मतलब ये होता है पतन, ठीक है। तो दोनों का मीनिंग करीब करीब सेम है, पतन हो जाना या नीचे की तरफ आना, डिक्रीज होना जिसको हम लोग बोल देते हैं, तो एसेंड का डिसेंड हो गया। एलिवेट, एलिवेट का ऑपोजिट वर्ड है एग्रेवेट, और एक है एनहेंस। तो एग्रेवेट मतलब हो गया छेड़ना या भड़काना, जो देखे थे हम लोग स्टार्टिंग में, और एनहेंस का मतलब हो गया हम लोग का बेहतर बनाना, ठीक है। एनहेंस मतलब होता है ना, कुछ भी चीज़ हम लोग अच्छे से डेकोरेट करते हैं तो उसमें एनहेंस आ जाती है एक तरह का। तो जितना सारा नॉर्मल है उसको अगर बहुत अच्छा बनाना और डेकोरेट करना तो वो हो गया हम लोग का एनहेंस करना। एल्योर, एल्योर का ऑपोजिट वर्ड हो जाएगा रिपल्स या रिपेल, ठीक है। तो रिपल्स मतलब क्या होता है, खदेड़ना, और रिपेल मतलब होता है पीछे हटना। रिपेल हुआ ना, पीछे हटना। जैसे कि जो हम लोग जब भी बंदूक से किसी भी गन से शूट करते हैं तो शूट करने के बाद थोड़ा देर बाद देखना, जैसे शूट करते हैं उसी वक्त गन जो है थोड़ा सा पीछे की तरफ हम लोग को रिपेल करता है, हम लोग को पीछे की तरफ ठेलता है, तो वही हो गया पीछे हटना या रिपेल, ठीक है। अब है एरेन। एरेन का मीनिंग होता है ऑपोजिट वर्ड जो है एक्सकल्पेट या पार्ट। तो एक्सकल्पेट का मीनिंग हो गया हम लोग का सफाई देना, ठीक है। मैं जैसे कि कुछ हम लोग से फॉल्ट गलती हो गई, किसी भी तरह का गलती हो गया तो हम लोग अपने हिसाब से अपने पक्ष में सफाई देने लगते हैं, ठीक है, वो होता है सफाई देना। और पार्डन मतलब तो सबको पता ही है, क्षमा करे या मुझे माफ़ कर दो, इस तरह का कुछ, ठीक है। तो दोनों का मीनिंग करीब करीब सेम ही है और ये जो एरेन का ऑपोजिट वर्ड है ये दोनों। तो स्टूडेंट्स आज की इस वीडियो में बस इतना ही। इसी टाइप के videos को देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन भी प्रेस कर देना।